आज हम देखेंगे Number सीरीज पर बेस्ड और टाइप क्या है। उस टाइम देख चुके थे, दो टाइप देखे थे, आज देखेंगे थर्ड और फोर्थ टाइप। ठीक है, किस किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं तो ये सब जानना जरूरी है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन पूछता है हर एक एग्जाम में, चाहे वो अभी आने वाला NTPC हो, SSC हो, कुछ में भी हो, तो हम लोग ऐसे में कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या करें कैसे करें। ठीक है, तो इसका शॉर्टकट भी है और लॉन्ग कट भी है, लेकिन शॉर्टकट हमेशा सही नहीं होता है, लॉन्ग कट ठीक रहता है। ठीक है, तो चलो देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का योग 46 है तथा उनका अंतर 14 है। तो हम लोग को यहाँ पे क्या करना है, बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग हल निकालें, सॉल्यूशन निकालें तो क्या होगा, माना छोटी संख्या क्या लेंगे, माना दो संख्या लेंगे, माना छोटी संख्या x है तथा बड़ी संख्या क्या है, बड़ी संख्या y है। ठीक है, ऐसा हम लोग मानते हैं कि इसके क्वेश्चन में दिया है कि दो संख्याओं का योग 46 है तथा उनका अंतर 14 है, बड़ी संख्या ज्ञात करनी है। तो हम लोग को संख्या ज्ञात नहीं है तो हम लोग पहले मानते हैं कि छोटी संख्या जो है x है और बड़ी संख्या क्या है, y है। अब देखो क्वेश्चन क्या बोलता है, प्रश्नानुसार दो संख्याओं का योग means x plus y equal to कितना है, 46 है। ठीक, आप बोल रहे हैं कि उनका अंतर कितना है, 14 है। ठीक, तो x minus y equal to क्या हो गया, 14। ठीक है, अब देखो मान लो इसको हम लोग जोड़ते हैं, जोड़ेंगे तो ये y से प्लस y से माइनस y cancel हो जाएगा, x plus x means 2x और 14 प्लस 16 प्लस ये 60 हो जाएगा। x equal to कितना आया, 60 अपॉन 2 इक्वल टू 30 आया। ठीक है, अब देखो इसमें छोटी संख्या क्या है, x है। ठीक, x है तो x है तो x equal to कितना आ गया, 30 आ गया। ठीक है, अब इसमें बोला है बड़ी संख्या ज्ञात करना, बड़ी संख्या, तो अब यहाँ पे y का वैल्यू हम लोग को निकालना पड़ेगा। तो किसी भी इक्वेशन में मान लो इसको इक्वेशन 1 है, ये इक्वेशन 2 है, किसी भी इक्वेशन में हम लोग अगर x का वैल्यू पुट करेंगे तो y का वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे होगा x, x का तो वैल्यू ऑलरेडी है 30 plus y equal to 46 means y equal to 46 minus 30 equal to क्या आया, 16। यह है हम लोगों का आंसर। Y का वैल्यू हम लोग बड़ी संख्या का वैल्यू से ये रहा था y, ठीक है, और छोटी संख्या क्या माने हैं यहाँ पे, x, तो x equal to 30 और y equal to क्या आया, 16। ये छोटी संख्या है और ये बड़ी संख्या है। ठीक, समझ आया। अब देखो दूसरा क्वेश्चन, दो संख्याओं का अंतर 137 है, यदि बड़ी संख्या 180 है हो तो छोटी संख्या ज्ञात करनी है। ठीक है, तो इसका हल कैसे होगा, हल 2। ठीक है, माना छोटी संख्या क्या है, माना छोटी संख्या x है, ठीक है। अब बड़ी संख्या क्या दिया है, 180, बड़ी संख्या इक्वल टू 180, ठीक। अब क्या बोला है कि दो संख्याओं का अंतर 137 है। यहाँ पे देखो दो संख्या है, x है एक ठो 180 है, ठीक है। तो हम लोग को क्या निकालना है, दोनों का अंतर, तो 180 माइनस x equal to क्या हो जाएगा, 137, ठीक है। तो x equal to क्या हो जाएगा, 180 माइनस 137, तो यहाँ पे क्या आएगा, 10 में 7 गया तो 3 और 7 में 3 गया तो 4, x equal to क्या आया, 43। ये हम लोग का आंसर है। मीन्स यहाँ पे जो छोटी संख्या होगी क्या होगी, वो 43 होगी, ठीक है। अब सॉल्यूशन नंबर थर्ड क्वेश्चन को देखो। क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, दो संख्याओं के वर्गों का योग 165 है, दोनों संख्या का गुणनफल ज्ञात कीजिए यदि उनका योग 23 हो। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और उसके हिसाब से हम लोग को क्या है, इक्वेशन बनाना है, सॉल्व करना है, बहुत इजी है, ठीक है। दो संख्या के वर्गों का योग क्या है, 165 है, हल 3, ठीक है। माना दो संख्याएं कौन कौन सी है, दो संख्याएं x and y है, ठीक है। अब क्वेश्चन के हिसाब से देखो, प्रश्नानुसार प्रश्न जैसे बोलेगा हम लोगों को वैसे ही सॉल्व करना है। दो संख्याओं के वर्गों का योग कितना है, 165 है, मीन्स x का वर्ग धन y का वर्ग बराबर क्या होगा, 165। हम लोग को क्या ज्ञात करना है, गुणनफल ज्ञात करना है, और यदि उनका योग 23 हो। अब देखो ये संख्या का जो योग है x है प्लस y, दोनों का योग क्या हो गया, 23, ठीक है। अब हम लोग फार्मूला जानते हैं, x धन y का वर्ग बराबर क्या होता है, x का वर्ग धन y का वर्ग धन 2xy होता है, ठीक। तो अब देखो x धन y का मान क्या दिया है, 23, 23 का वर्ग हो गया। अब x square धन y के स्क्वायर क्या है, 165 है, धन 2xy, ठीक। तो 23 का स्क्वायर क्या होता है, 529 होता है, और 165 प्लस 2xy, अगर 2xy equal to करूँ तो क्या होगा, 529 माइनस 165, ठीक है। तो इसमें 9 में 5 गया तो 4, 12 में 6 गया तो 6, 4 में 1 गया तो 3, 364। कितना आया 2xy बराबर, तो xy बराबर 364 बटे 2 बराबर क्या आ जाएगा, 182, ठीक है। अब देखो ये है गुणनफल, means x dot y, 2xy means xy है, तो यही हम लोग को निकालना था। तो इसका आंसर क्या है, 182 आएगा। इसका जो गुणनफल होगा वो क्या होगा, 182 आएगा। अब देखो इसमें दिया है दो संख्याओं का गुणनफल और अंतर क्रमशः 93 और 28 हैं, उनके व्युत्क्रमों का योग ज्ञात कीजिए। देखो ऐसा देखने से लगता है बहुत कठिन है, लेकिन ये बहुत इजी है। ठीक, अब देखो इसमें क्या होगा, दो संख्याओं का गुणनफल और अंतर क्रमशः, गुणनफल क्या दिया है 93 और अंतर क्या दिया है 28। माना दो संख्याएं क्या क्या होंगी, दो संख्या x and y है। ठीक है, अब देखो बोला क्या है कि दो संख्याओं का जो गुणनफल है मीन्स x into Y जो है वो कितना है 93 है, जबकि अंतर क्या है 28 है। ठीक है, means x minus y equal to 28। ठीक, अब देखो उनके व्युत्क्रमों का अंतर ज्ञात करना है हम लोग को। व्युत्क्रम मीन्स x का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा 1/x, y का व्युत्क्रम क्या हो जाएगा 1/y। ठीक है, अगर हम लोग इसका व्युत्क्रम निकालेंगे तो 1/y minus 1/x। ठीक है, इसका अंतर निकाल रहे हैं व्युत्क्रम का 1/y minus 1/x, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसको अगर हम लोग LCM निकालेंगे तो x minus y upon x y। ठीक, अब देखो यहाँ पे x minus Y का मान दिया है, xy का मान दिया है, बस वैल्यू पुट कर दो, आ गया answer. x minus y equal to क्या दिया है 28 और xy equal to 93, ये है हम लोग का आंसर। ठीक, समझ आया, बहुत इजी है। ठीक है, अब देखो टाइप 4 पे आते हैं हम लोग। टाइप 4 क्या है, भाग विधि द्वारा हम लोग को क्या है सॉल्व करना है। ठीक है, तो देखो हम लोग फार्मूला जानते हैं कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल, dividend equal to divisor into quotient plus remainder होता है। ठीक, अब देखो इस पर बेस्ड क्वेश्चन आता है, नंबर सीरीज का ये भी क्वेश्चन है, ऐसा टाइप से दे देते हैं तो हम लोग नहीं जान पाते हैं। ठीक है, तो चलो देखते हैं। 1265 को किस संख्या से भाग दे कि भागफल 84 तथा शेष 5 हो। ठीक है, इसका हल फर्स्ट। ठीक, 1265 को किस संख्या से भाग दें, यहाँ पे दिया है भाज्य इक्वल टू दिया है 1265, भाजक नहीं दिया है, भाजक नहीं दिया है। ठीक है, अब भागफल दिया है 84 और शेषफल कितना है 5। अब देखो फार्मूला क्या है, भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। अब यहाँ पे तो भाजक नहीं दिया है तो इसको मान लो x मान लेते हैं। ठीक, अब भाज्य 1265 इक्वल टू भाजक मीन्स x into 84 plus 5। ठीक है, तो अब देखो 1265 माइनस 5 करेंगे इक्वल टू 84x, ठीक है, तो 1260 equal to 84x, x equal to क्या हो जाएगा 1260 अपॉन 84, ठीक है। तो 84 से इसको हम लोग डिवाइड करेंगे 1260 को, तो 84 1 जा क्या आया 84, 6 में 4 गया 2 और 12 में, तो 84 5 जा होता है 420, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो क्या है 15 है। x का वैल्यू क्या आया 15 आया, मीन्स यहाँ पे भाजक क्या होगा 15 होगा, ठीक। अब देखो इसमें जो है दूसरा क्वेश्चन है, 1560 में से कौन सी छोटी से छोटी संख्या जोड़ दें कि प्राप्त नई संख्या 18 से पूरी तरह विभाजित हो जाए, ठीक है। यहाँ पे 1560 दिया है, ठीक है, इसमें कौन सा ऐसा संख्या जोड़ेंगे कि 18 से वो जो है पूरी तरह से विभाजित हो जाए, ठीक है। अब देखो मान लो 18 से हल टू 18 से किसी इसको भाग देते हैं एक 1560 को, तो 18 8 क्या होता है 144 होता है, तो 6 में 4 गया तो 2, और देखो 18 पंचे 90, 18 छक्का 108, बचा क्या 12। अब देखो इसमें क्या जोड़ें कि 18 हो जाता, अगर मान लो 18 हो जाता कंप्लीट हो जाता, ठीक है, तो हम लोग ऐसे भी कर सकते हैं। इसका दो तरीका है, 18 माइनस 12 करेंगे तो क्या आएगा 6 आएगा, ठीक है, तो या फिर 12 में डायरेक्ट 6 जोड़ दें, 12 प्लस 6 कर दें, ठीक है, तो 12 प्लस 6 करेंगे मीन्स 18 हो जाएगा, तो 18 18 से तो चला जाएगा, ठीक है, 12 प्लस 6 भी करेंगे तो 18 होगा। मीन्स मेन क्या है यहाँ पे अगर 6 हम लोग अगर जोड़ देते हैं तो ये क्या हो जाएगा पूरी तरह से भाग चली जाएगी, मीन्स यहाँ पे आंसर जो होगी वो 6 होगी। अगर देखो 120 के जगह 126 रहता तो 18 7 126 में चला जाता, तो वो जो सबसे छोटी संख्या जो इसमें पूछा है वो कौन सा है 6 है, ठीक। अब देखो इसमें एक और क्वेश्चन दिया है, एक संख्या को 69 से भाग देने पर 45 प्राप्त होता है, शेष 45 प्राप्त होता है। यदि उसी संख्या को 23 से भाग दें तो शेष क्या प्राप्त होगा, ठीक। अब देखो कोई सा भी संख्या है, ठीक है, कोई सा भी संख्या है उसको हम लोग भाग देते हैं, ठीक है, तो क्या प्राप्त होता है हम लोग को 45 प्राप्त होता है, शेष जो है 45। मान लो कोई सा संख्या है 69 है, ठीक है, यहाँ पे भाजक हम लोग को पता नहीं है, ठीक है, और शेष जो है हम लोग को प्राप्त होता है कितना 45, ठीक है, यहाँ पे भागफल भी हम लोग को नहीं पता है, हम लोग को डायरेक्ट बोल दिया है कि जो शेषफल है वो 45 प्राप्त होता है। ठीक, अब देखो इसी संख्या को, इसी शेषफल को अगर उसी संख्या से अगर भाग दे तो कितना शेष प्राप्त होगा। मीन्स उसी संख्या को अगर 23 से भाग देते हैं, मीन्स ये जो शेष बचा इसको अगर 23 से हम लोग भाग देंगे तो कितना शेष प्राप्त होगा। ठीक है, तो 45 को अगर 23 से भाग दें तो 23 एक कम 23 बचा क्या 22। तो यही हम लोग का आंसर है, बहुत इजी है। ठीक है, समझ आया? Thank.